हेलो दोस्तों, पूरी lucent hindi grammar GK के निचोड़ के इस वीडियो में आपका वेलकम है दोस्तों। तो ये वीडियो का बारहवां पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी ग्यारह पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ मिलने वाला दोस्तों आपको एक हज़ार महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि बार बार एग्जाम के अंदर पूछे जा रहे हैं दोस्तों, और आने वाले सभी एग्जाम में पूछे जाएंगे दोस्तों। तो सारे क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, पूरा वीडियो देखना है दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो।
क्वेश्चन है, आठवां विश्व hindi सम्मेलन 2007 ईस्वी में आयोजित स्थल था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, न्यूयॉर्क में आयोजित हुआ था आठवां विश्व hindi सम्मेलन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो मलयालम भाषा है वह भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है। इसके अलावा मराठी, गुजराती, hindi ये तीनों ही भारोपीय परिवार की भाषा है। नेक्स्ट है, hindi दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चौदह सितंबर को मनाया जाता है hindi दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पाली भाषा है विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था। नेक्स्ट है, पश्चिमी hindi की दो बोलियों का सही क्रम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, खड़ी बोली और बुंदेली है पश्चिमी hindi की दो बोलियां। नेक्स्ट है, अर्ध मागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बघेली बोली है जो कि अर्ध मागधी अपभ्रंश से विकसित हुई है। नेक्स्ट, देवनागरी लिपि का सही विकास क्रम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ब्राह्मी लिपि, गुप्त लिपि, नागरी लिपि, देवनागरी लिपि। तो ये सही क्रम है देवनागरी लिपि के विकास का। सबसे पहले ब्राह्मी लिपि, उसके बाद में गुप्त लिपि, फिर नागरी लिपि, फिर सबसे लास्ट में देवनागरी लिपि। नेक्स्ट है, भारत की सबसे छोटी भाषा की सबसे छोटी इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वर्ण है भाषा की सबसे छोटी इकाई। नेक्स्ट है, वर्णमाला कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वर्णों के व्यवस्थित समूह को कहा जाता है वर्णमाला। नेक्स्ट है, निम्न में से कंठ कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, क और ख है, जो कि कंठ ध्वनियाँ हैं। नेक्स्ट है, स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, ड और जो ढ है वह मूर्धन्य व्यंजन है। नेक्स्ट है, निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क और ग है, जो कि अल्प प्राण वर्ण है। नेक्स्ट है, निम्न में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अण है, जो कि नासिक्य व्यंजन है। नेक्स्ट है, ए और ए वर्ण क्या कहलाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इन्हें कंठ तालव्य वर्ण कहते हैं। नेक्स्ट है, hindi वर्णमाला में आयोगवाह वर्ण कौन से हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अंग और अह है hindi वर्णमाला में आयोगवाह वर्ण। नेक्स्ट है, निम्न में से बताइए कि किस शब्द में दी तत्व व्यंजन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दिल्ली शब्द है जिसमें दी तत्व व्यंजन है। नेक्स्ट है, श, श और है में कौन से व्यंजन कहलाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इन्हें संघर्षी व्यंजन कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ख और ग है नवीन विकसित ध्वनियाँ। नेक्स्ट है, निम्न निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो मैं है वह एक घोष वर्ण है। नेक्स्ट है, कौन सा अमानक वर्ण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो ब है वह एक अमानक वर्ण है। नेक्स्ट है, क ग ज फ ध्वनियाँ किसकी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अरबी फारसी भाषा की है क ग ज और फ ध्वनियाँ। नेक्स्ट है, hindi, में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बावन है कुल वर्णों की संख्या। नेक्स्ट है, श ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सी संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आती है श ध्वनि। नेक्स्ट है, hindi शब्दकोश में श का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए क वर्ण के बाद आता है। नेक्स्ट है, ग वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जय और अण के संयोग से बना है ग वर्ण। नेक्स्ट है, अघोष वर्ण कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो स वर्ण है वह एक अघोष वर्ण है। नेक्स्ट है, घ का उच्चारण स्थान तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कंठ है घ वर्ण का उच्चारण स्थान है। नेक्स्ट है, इनमें से संयुक्त व्यंजन कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी ज्ञ है, जो कि एक संयुक्त व्यंजन का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो ट वर्ण है वह दंत्य वर्ण नहीं है। नेक्स्ट है, जिन शब्दों के अंत में ए आता है उन्हें क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इन्हें हम अकारांत कहते हैं जिनके अंत में ए आता है। नेक्स्ट है, श वर्ण किसके योग से बना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए क प्लस श के योग से बना है श वर्ण। नेक्स्ट है, hindi वर्ण क्वेश्चन है, hindi वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी तेरह है स्वरों की संख्या। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन स्वर नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो अण है वह स्वर का उदाहरण नहीं है। इसके अलावा ए उ ए ये तीनों ही स्वर के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन ट वर्ग नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी डी बिल्कुल करेक्ट है। जो ग है वह ट वर्ग में नहीं आता है। जो ठ, ढ और अण है ये तीनों ही ट वर्ग के वर्ण है, जबकि घ नहीं है। नेक्स्ट है, hindi वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कुल मिलाकर तैंतीस है व्यंजनों की संख्या। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा पश्च स्वर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। जो आ है वह एक पश्च स्वर का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन अयोगवाह है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए विसर्ग है, जो कि अयोगवाह है। नेक्स्ट है, छह ध्वनि का उच्चारण स्थान है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी तालव्य है, छह ध्वनि का उच्चारण स्थान। नेक्स्ट है, ने निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी श है, जो कि एक संयुक्त व्यंजन नहीं है। नेक्स्ट है, तालव्य व्यंजन है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छह ज ज झ है, जो कि तालव्य व्यंजन है। ये र ल व किस वर्ग के व्यंजन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अंतस्थ वर्ग के व्यंजन है ये र ल व। नेक्स्ट है, अनुनासिक का संबंध होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी नाक और मुंह है दोनों से होता है अनुनासिक का संबंध। नेक्स्ट है, अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी वर्ण के पंचमाक्षर होते हैं अनुनासिक व्यंजन। नेक्स्ट है, hindi वर्णमाला में स्वरों की संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी ग्यारह है स्वरों की संख्या। नेक्स्ट है, कंठोष्ठ्य ध्वनि का उदाहरण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए और है, जो कि कंठोष्ठ्य ध्वनि का उदाहरण है। नेक्स्ट है, भाषा निर्माण की भाषा निर्माण की इकाइयों का सही अनुक्रम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ध्वनि, शब्द, पद, वाक्य है भाषा निर्माण की इकाइयों का सही अनुक्रम है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर कंठ से लेकर मुख विवर के उच्चरित व्यंजन ध्वनि का सही अनुक्रम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कंठ, तालव्य, वत्स्य, दंत, ओष्ठ है सही क्रम है। नेक्स्ट है, प्रयत्न के आधार पर लय किस प्रकार की ध्वनि है? जो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पार्श्विक ध्वनि है लय। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो तरुण है वह शुद्ध वर्तनी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कुमुदिनी है, जो कि शुद्ध वर्तनी वाला है।